हेलो दोस्तों, Y Express यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे मौलिक अधिकार यानी Fundamental Rights या मौलिक कर्तव्य Fundamental duties के बारे में। पहले तो समझेंगे कि मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य होता क्या है, उसके बाद इसके बारे में हम डिटेल में बातें करेंगे। दोस्तों मौलिक अधिकार, पहले इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। जब हमारा देश आज़ाद हुआ, संविधान बना और संविधान लागू हुआ, कब लागू हुआ था तो 26 जनवरी 1950 को। तब से लेकर हमारे पास बहुत सारे मौलिक अधिकार हैं यानी फंडामेंटल्स राइट्स हैं। कल जो वीडियो हमने बनाया था दोस्तों, उसमें हमने इसका जिक्र किया था कि हमारा अधिकार क्या-क्या है। बहुत सारे अधिकार हैं, एक लाइन में समझिए <clears throat> कि हम कहीं भी जा सकते हैं, कुछ भी पहन सकते हैं, चाहे वो विदेश का कोई कोट हो या फिर हमारे देश का हो, कुछ भी हम कर सकते हैं, खा सकते हैं, घूम सकते हैं, डांस कर सकते हैं, लेकिन बिना किसी को डिस्टर्ब किए। ये हमारा मौलिक अधिकार है। और हमने आपको नॉर्थ कोरिया का उदाहरण दिया था कि वहाँ ये सब नहीं होता है। वहाँ अगर आप बाल रखते हैं तो वहाँ भी 10 से 12 प्रकार का वो डिज़ाइन सरकार करके दिया है कि इसी में रखना है, वरना अगर उसी के खिलाफ जाओगे तो आप पर केस हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर तो आप कैसा भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमारा अधिकार है, ठीक है दोस्तों। और ये 26 जनवरी 1950 से ही लागू हो गया था। अब मौलिक कर्तव्य यानी Fundamental duties के बारे में बात करते हैं। मौलिक कर्तव्य मतलब मूल कर्तव्य क्या है। जब देश ने हमें बहुत सारा अधिकार दिया है तो देश के प्रति हमारा भी कुछ कर्तव्य बनता है, उसी को कहते हैं मूल कर्तव्य। दोस्तों मौलिक कर्तव्य यानी मूल कर्तव्य होता क्या है? जैसे दोस्तों अगर हम तिरंगा या कहीं राष्ट्रगान बज रहा है तो वहाँ पर हमें खड़े हो जाना चाहिए, उसका सम्मान करना चाहिए। ये हमारा एक है जो हमने आज Fundamental duties है दोस्तों 11 है, उन 11 के बारे में बात करेंगे। जैसे महिलाओं का सम्मान करना चाहिए, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ है दोस्तों, आप सम्मान करना चाहते हैं महिलाओं का कीजिए, नहीं करना चाहते हैं मत कीजिए, लेकिन अपमान मत कीजिए, ठीक है। आप तिरंगा झंडा, तिरंगा अगर झंडा फहराना चाहते हैं तो फहराइए, नहीं फहराना चाहते हैं मत फहराइए, लेकिन अपमान नहीं करना है। राष्ट्रगान अगर आपको गाना है गाइए, नहीं गाना है मत गाइए, लेकिन अपमान मत कीजिए, ठीक है। तो ये हमारा मौलिक कर्तव्य है कि राष्ट्रगान हमें गाना चाहिए, नहीं गाना है मत गाइए, लेकिन हमें गाना चाहिए, ठीक है। जब राष्ट्रगान बज रहा हो तो हमें खड़े हो जाना चाहिए, नहीं खड़ा होना है मत होइए, ठीक है। तो ये Fundamental duties है, ये आप समझ गए।
लेकिन आपको बता दें दोस्तों, जब हमारा देश में संविधान लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को, तो मौलिक अधिकार तो था, लेकिन मौलिक कर्तव्य हमारा नहीं था उस समय। उस समय हमारे पास कोई भी मौलिक कर्तव्य नहीं था। तो ये आया कैसे, तो उसके बारे में हम लोग आज बात करेंगे। दोस्तों, एक आंदोलन आपने सुना होगा, जेपी आंदोलन। जेपी आंदोलन यानी जेपी मतलब जयप्रकाश नारायण, एक बहुत बड़े नेता थे, उन्होंने आंदोलन चलाया था। एक आंदोलन किसके खिलाफ, तो इंदिरा गांधी के खिलाफ। इंदिरा गांधी के खिलाफ। उस समय इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी, उस समय इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी। और ये हम बात कर रहे हैं 1975 की, सन 1975 का। तो जेपी आंदोलन जब चलाया गया, बहुत ही ज़्यादा शांतिपूर्ण आंदोलन था दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा ये शांतिपूर्ण आंदोलन से चल रहा था और बहुत ही ज़्यादा बड़ा आंदोलन था। जेपी आंदोलन का आप अंदाज़ा ऐसे लगा सकते हैं कि जो भी बड़े-बड़े नेता हैं इसी आंदोलन से निकले हैं और कोई मुख्यमंत्री, कोई कैबिनेट में मंत्री, यानी बहुत बड़े-बड़े पद पर रहा है, जिसे कोई नहीं जानता था। इस आंदोलन से, यानी इस आंदोलन में भाग लिया और इस आंदोलन से निकलने के बाद वो बहुत ही बड़ा पद पर रहा, समझे। तो इतना बड़ा ये आंदोलन चला था। किसके खिलाफ चला था? तो इंदिरा गांधी के खिलाफ, क्योंकि इंदिरा गांधी उस समय प्रधानमंत्री थी और 1975 में चला था। ये बहुत शांतिपूर्ण ढंग से चल रहा था, लेकिन कहीं हिंसक रूप ले लिया था, बहुत ही ज़्यादा हिंसा हो रहा था। हिंसा कहने का मतलब है दोस्तों कि कहीं बसें जलाई जा रही थी, कहीं जो सरकारी दफ्तर है उसको आग के हवाले कर दिया जा रहा था। इंदिरा गांधी आयरन लेडी, उन्होंने इस बात पर विचार किया और उन्होंने क्या किया कि ये आंदोलन चल ही रहा था, जेपी आंदोलन। उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर में एक उन्होंने गठन किया सरदार, सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी का उन्होंने गठन किया। कब? 1976 में सरदार स्वर्ण सिंह का कमेटी, कमेटी सरदार स्वर्ण सिंह के नाम पर ही ये कमेटी गठन किया गया था। और सरदार स्वर्ण सिंह क्या था? अध्यक्ष थे इस कमेटी के, अध्यक्ष थे इस कमेटी के। इनका मकसद था, इंदिरा गांधी ने ये कमेटी गठन करवाया था और ये अध्यक्ष सरदार स्वर्ण सिंह थे। इनका मकसद था कि फंडामेंटल अधिकार तो है, कोई दिक्कत नहीं है, लोगों के पास आंदोलन करने का अधिकार है, लेकिन सरकारी बसों को आग लगाया जा रहा था, सरकारी दफ्तरों को आग लगाया जा रहा था, तो उन्होंने कहा कि जनता को कुछ कर्तव्य होना चाहिए। अधिकार तो हमने दे दिया है लेकिन उसको कुछ कर्तव्य होना चाहिए। और ये जिम्मा इंदिरा गांधी ने किसे सौंपा? तो सरदार स्वर्ण सिंह को, उनको अध्यक्ष बनाया और उन्हीं को एक कमेटी का गठन करवाया, ठीक है, सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी। अब इन्होंने, क्योंकि हमारा संविधान में मौलिक कर्तव्य को लेकर कोई भी जगह नहीं था, तो उन्होंने दुनिया का संविधान देखना शुरू किया, लेकिन वहाँ भी कहीं कुछ नहीं मिला था। कहाँ मिला? तो जापान में। तो जापान में मौलिक कर्तव्य मौलिक अधिकार एक ही था, उतना बढ़िया नहीं था। और ये चाह रहे थे कि लोकतांत्रिक देश से लिया जाए, कि हमारा देश लोकतांत्रिक है, तो इन कहाँ से लिए हैं ये? USSR से। USSR, रूस नहीं, USSR. इनको USSR में ये मौलिक कर्तव्य मिला और उसी को यहाँ पर जोड़ा गया। अभी आपको हम बताते हैं भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया USSR, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों? सोवियत संघ, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? सोवियत संघ। इसमें दोस्तों रूस के साथ चौदह कंट्री और थे, चौदह देश और थे। तो चौदह एक पंद्रह देश के मिलकर क्या बनता था? तो USSR बनता था, यानी सोवियत संघ बनता था। ये जो है लोकतांत्रिक देश उस समय नहीं था। ये हालांकि चाह रहे थे कि लोकतंत्र देश से लिया जाए, लेकिन उन्हें कहीं मिला नहीं ये कर्तव्य को लेकर, तो वो USSR से लिए, यानी सोवियत संघ से लिए। और ये उस समय क्या था, USSR का जो फुल फॉर्म होता है वो क्या होता है? Union of Soviet Socialist Republic, यानी ये सोशलिस्ट देश था, समाज साम्यवाद समाजवाद देश था ये, ठीक है। आपको एक वीडियो में हम बताएंगे लोकतंत्र क्या होता है, समाजवाद क्या होता है या और भी क्या होता है, इसके बारे में हम डिटेल में बता देंगे, लेकिन ये लोकतांत्रिक नहीं था फिलहाल, ये समझिए। यहाँ से लिया गया। और ये सोवियत संघ के बारे में हमने वीडियो बना दिया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा कि कौन-कौन सा देश मिलकर बना था। जो तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, ये सब पहले कहाँ शामिल था? सोवियत संघ में। लातविया, लिथुआनिया, जो यूक्रेन में युद्ध हो रहा है, रूस और यूक्रेन में अभी युद्ध हो रहा है, कभी एक हुआ करता था, ठीक है, लेकिन अभी अलग है, तो वही दोनों में युद्ध हो रहा है। तो वो सब मिलकर पंद्रह देश मिलकर क्या कहलाता था? सोवियत संघ, ठीक है। <clears throat> तो ये सोवियत संघ से लिया गया, ठीक है, क्या मौलिक कर्तव्य। दोस्तों जब ये मौलिक कर्तव्य लिया गया सोवियत संघ से तो इसको संविधान में भी जगह देना था। तो संविधान में उन्होंने ये कब 1976 में ही उन्होंने कमेटी का गठन किया और 1976 में ही उन्होंने क्या किया, तो सोवियत संघ से मौलिक कर्तव्य ले लिया था। और 1976 में ही संविधान में संशोधन हुआ। कौन सा संशोधन? तो बयालीसवां संशोधन, बयालीसवां संशोधन हुआ था 1976 में। यानी 1976 से पहले 41 बार संविधान का संशोधन हो चुका था और बयालीसवां संशोधन 1976 में हुआ था। क्या? मौलिक कर्तव्य को लेकर। ठीक है, मौलिक कर्तव्य को लेकर 1942 में बयालीसवां संशोधन हुआ था। और इसको जगह कहाँ दिया गया? तो भाग चार ए, भाग चार ए और अनुच्छेद, अनुच्छेद जो इसका था दोस्तों इक्यावन ए था, अनुच्छेद इक्यावन ए था। ठीक है, सोवियत संघ से लिया गया मौलिक कर्तव्य 1976 में जो है मौलिक कर संविधान में जोड़ा गया, भाग चार ए और अनुच्छेद इक्यावन ए में जोड़ा गया। ठीक है दोस्तों, इस समय जो था हमारे पास कितना मौलिक कर्तव्य था? तो दस, दस मौलिक कर्तव्य था, दस मौलिक कर्तव्य था। ठीक है, उस समय हमारे पास दस मौलिक कर्तव्य था। लेकिन एक मौलिक कर्तव्य और आया दोस्तों, छियासीवां संविधान संशोधन, छियासीवां संविधान संशोधन ये कब हुआ था? तो 2002 में हुआ था। जो छियासीवां संविधान संशोधन था दोस्तों, उसमें 6 से 14 साल के बच्चों को, 6 से 14 साल के बच्चों को शिक्षा का कर्तव्य था। ठीक है, उसमें शामिल था एजुकेशन का, एजुकेशन का शामिल था। ठीक है, 6 से 14 साल के बच्चे का। तो पहले 10 था और अब एक ये हो गया, यानी 11 जो हमारा क्या है मौलिक कर्तव्य यानी Fundamental duties है, कितना? 11 ड्यूटीज। अब ये आप समझ गए होंगे दोस्तों कि हमारा जो Fundamental duties है या फिर मौलिक कर्तव्य है कहाँ से लिया गया, कैसे लिया गया, इसका शुरुआत कैसे हुआ। अब चलिए दोस्तों हम आपको जो भी 11 मौलिक कर्तव्य है उसके बारे में हम बताते हैं। देखिए दोस्तों, मौलिक कर्तव्य, कर्तव्य कौन-कौन सा है। पहला है दोस्तों संविधान, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान। इसके प्रति हमें क्या करना है? सम्मान करना है, संविधान को सम्मान देना है। राष्ट्रध्वज, राष्ट्रध्वज का जो हमारा जो तिरंगा है दोस्तों, उसका अनुपात क्या होना चाहिए? उसी अनुपात में झंडा हमको फहराना चाहिए। अनुपात इसका होता है थ्री इस टू टू, यानी तीन लंबाई और दो चौड़ाई।
इसी साइज का मतलब इसी अनुपात में जो है राष्ट्रीय ध्वज को हमें फहराना चाहिए। राष्ट्रगान दोस्तों, राष्ट्रगान के प्रति हमको सम्मान देना चाहिए। इसका जो गाने का समय है वो बावन सेकेंड है, इतने में ही आप ख़त्म कीजिए। इसका एक डेडलाइन दिया हुआ है उन्नीस से बावन सेकेंड में, ठीक है। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उन उनचास से बावन सेकेंड में ही आपको ये ख़त्म करना है राष्ट्रगान को। तो ये सम्मान देना हुआ। दूसरा जो कर्तव्य है दोस्तों, स्वतंत्रता के लिए राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले आदर्शों का पालन करें। स्वतंत्रता के लिए जो राष्ट्रीय आंदोलन हुआ था दोस्तों, जैसे भगत सिंह ने आंदोलन किया था, वैसे ही जो स्वतंत्रता के लिए आंदोलन किए थे उनके जो आदर्श थे उनका हमको पालन करना है। तीसरा है दोस्तों, भारत की संप्रभुता, अखंडता और एकता की रक्षा करें, यानी एकता को बनाए रखे, रक्षा करे, ये हमारा कर्तव्य है। चौथा है, देश की रक्षा करे और बुलाए जाने पर राष्ट्र की सेवा करें, ठीक है। देश की हमें रक्षा करनी चाहिए और अगर बुलाया जाता है इमरजेंसी में तो हमें उसमें सेवा देना चाहिए, ठीक है। ये हमारा मौलिक कर्तव्य है। पांचवा है दोस्तों, भाषा, धर्म, भाषा, प्रदेश, वर्ग के आधार पर भेदभाव ना करें, स्त्रियों का सम्मान करें। यानी दोस्तों भारत में कितना भाषा है, हम लोग हिंदी हिंदी बोलते हैं, तमिलनाडु में तमिल बोलते हैं, तो बहुत सारा भाषा है। तो हम लोग जो है तमिल वालों से भेदभाव करें, ठीक है, तो भाषा के आधार पर नहीं करना है। हिंदू, सिख, ईसाई, मुस्लिम धर्म के आधार पर भी हमें भेदभाव नहीं करना है। प्रदेश यूपी, बिहार, हम यूपी के हैं, बिहार का है, कोई महाराष्ट्र का है, तो उससे हमें भेदभाव नहीं करना है। वर्ग के आधार पर हमें भेदभाव नहीं करना है, ठीक है, यानी जाति के आधार पर भेदभाव नहीं करना है, स्त्रियों का सम्मान करना है, ये हमारा मौलिक कर्तव्य है। पांचवा। छठा है दोस्तों, संस्कृति की परंपरा को महत्व दे और संरक्षण संरक्षण दे, ठीक है। इसका मतलब हुआ दोस्तों, जो हमारा इतिहास रहा है, संस्कृति रहा है, जो हमारी परंपरा रहा है, उसको हम लोग महत्व दे, उसको हम लोग संरक्षण दे, उसको समझे, उसको संरक्षण देना चाहिए। तो ये हमारा छठा है, उसको ख़त्म ना होने दे, संरक्षण दे, यानी उसको ख़त्म ना होने दे जो हमारी परंपरा रहा है। और ये हमने जो लिखा है दोस्तों, ग्यारह मौलिक कर्तव्य लिखा है, यानी Fundamental duties को लिखा है ग्यारह। तो हमने ये शॉर्ट में लिख दिया है, अच्छी तरह से नहीं लिखा है, वो आपको मिल जाएगा, हम आपको समझाने के लिए लिखे हैं। फिर है दोस्तों सातवां, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद, ज्ञानजन और सुधार की भावना को विकास करें, ठीक है, यानी आगे बढ़े, वैज्ञानिक दृष्टिकोण को आगे बढ़ाना है, ठीक है।
क्योंकि इससे तरक्की से हमारा राष्ट्र तरक्की करेगा। आठवां है प्राकृतिक पर्यावरण का रक्षा करें, प्राणी के प्रति दया का भाव रखें। ठीक है, वैज्ञानिक प्राकृतिक पर्यावरण का रक्षा करें, जैसे नदी, झील, ठीक है, पर्वत या पेड़ पौधा हो गया, इन सब को हमको रक्षा करना है। ठीक है, और प्राणी के प्रति दया का भाव रखना है, यानी जानवरों के प्रति, पक्षी के प्रति हमें क्या करना है, दया का भाव रखना है। नवा है सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें और हिंसा से दूर रहें। ठीक है, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें, जो भी जैसे सरकारी बस, सरकारी कार्यालय में जो भी सरकारी संपत्ति है, सार्वजनिक संपत्ति है, उसको हमको सुरक्षित रखना है, हिंसा नहीं करना है, ये हमारा कर्तव्य है। क्योंकि हिंसा के लिए ही क्या बनाया गया था, मौलिक कर्तव्य बनाया गया था। ठीक है, दसवां है दोस्तों, व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के क्षेत्र में बढ़ने का प्रयास करें, जिससे क्या होगा, राष्ट्र प्रगति करेगा। यानी व्यक्तिगत यानी खुद भी आगे बढ़ें और अगर सामूहिक गतिविधियां होता है वहाँ भी आगे बढ़ें तो हमारा राष्ट्र भी आगे बढ़ेगा। ग्यारहवां है जो कि कब लाया गया था, 2002 में लाया गया था। ठीक है, इसके बारे में हमने आपको बताया था कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों को शिक्षा का बारे में दिया गया था। ये भी कर्तव्य था। कर्तव्य किसका था, माता पिता का। और ये अधिकार भी है दोस्तों, ये कर्तव्य और अधिकार दोनों है, कर्तव्य और अधिकार दोनों है। कर्तव्य किसके लिए है, माता पिता या गार्जियन पेरेंट्स जो है, और अधिकार किसका है, तो बच्चों के लिए ये अधिकार है। ठीक है, तो ये हमारा ग्यारह जो था मूल कर्तव्य था। और क्यों मूल कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य, Fundamental duties लाया गया, इसके बारे में हमने चर्चा किया है। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।